हाई फ्रेंड्स आज मैं एक एंटी एंजाइटी टेबलेट का रिव्यू करने जा रहा हूँ एंजाइटी यानि चिंता को दूर करने के लिए और नीद ने आने जैसे इस्थितियों से निपटने के लिए इस मेडिसिन को लेने की एडवाइस किये जाती है एकसल 0.5 मिलिग्राम टेबलेट ब्रांड नेमस ये मार्केट में उपलब्द होता है ए एन फार्मेसिया लिमिटेड के दोरह इसका प्रोड़क्शन किया जाता है कीमत की अगर बात करें तो 10 टेबलेट का एक इस टिप मार्केट में 23 रूपीज का उपलब्द होता है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर लें बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिपिकेशन साब तक आ जाए और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिशना करें अगर आपने इस प्रोड़क्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्स्पिरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्षन पर लिखकर मुझे जरूर बताएं आए फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में तो फ्रेंड्स इस प्रोड़क्ट में अलपरा जोलाम 0.5 मिली ग्राम के मातरा में उकलाब्द होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इस प्रोड़क्ट से जुड़े कुछ अन्य बैकल्पिक बारे में तो फ्रेंड्स अल्प्रा सेफ 0.5 मिली ग्राम टैबलेट जिसे स्रेया लाइफ साइंसे प्राइबेट लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है अल्प्रा जोल 0.5 मिली ग्राम टैबलेट जिसे लेबरेटरेस फार्मसेटिकल्स इंडिया लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है विट लिमिटेट के दोरा बनाय जाता है फ्रेंड्स मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब ये कुछ ऐसे ब्रांड्स है जो आप इस मेडिसिन के ना मिलने की सिती पर भी पर्चेस करके अपना काम चला सकते है क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या जो मॉलिक्यूल होता है वह सेम होता है और आपको इफेक्ट भी सेम मिलता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ प्रमुक इस्तिमाल के बारे में अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ साइड इफेक्ट के बारे में तो फ्रेंड्स अधिक मातरा में सुष्टी का लगना चक्कर महसूस होना और सिर्दर्द होना इसके कुछ कामन साइड इफेक्ट के रूब में देखे गए है आज़े देखते हैं Friends Chase Medicine को इस्तवाल कैसे करना चाहिए तो Friends इस Medicine कोई खुरांक और जो अनुपान की अबधी होती है उसे डाक्टर की अडवाईस के अनुसार फालो करना चाहिए यानि इसका डोज और डूरेसन डाक्टर के अडवाईस के अनुसार लेना चाहिए इसे साबुत निकलना चाहिए इसे चबाना तोड़ना खुचलना या पीछना नहीं चाहिए इस मेडिसिन को खाना के बाद या बीना खाने के भी लिया जा सकता है परन्तु मेडिसिन को एक निश्चिस समय पर लेना मेडिसिन के गुणवत्ता को बढ़ाता है अब देखते हैं फ्रेंड्स यह मेडिसिन काम कैसे करती है तो फ्रेंड्स यह एक बेंजो डाइजो पाइन है यह एक केमिकल मेसेंजर्स के एक्सन को तेज करने के काम में आता है जिससे मस्तिस्क की जो थंत्रिकाएं होती है और उसकी जो कोशिकाएं होती है उनकी असमान और अत्तधी गत्विदियों पर रोग लगती है और आपका अवसाद या चिंता जैसी स्थितियों से आपको निपटने में मदद मिलती है साथ ही अगर आपको नीद नहीं आने के समस्य होती है तो उसमें भी आपको रहत महसूस होती है मेडिसिन से जुड़ी कुछ अन्य बातों के बारे में बात करते हैं यह एक एडिक्षन टैबलेट है यानि हैबिट फॉर्म प्रोड्यूस करता है इसलिए इस मेडिसिन को डक्टर के सुझाए गए डोज और डूरेशन के अरुसार आपको इस्तमाल करना चाहिए मेडिसिन को लेने के दौरान आपको चक्कर आ सकता है इसलिए मेडिसिन को लेने के पस्चाथ आपको ड्राइविंग नहीं करना चाहिए या कोई भी ऐसा अन्य कारे नहीं करना चाहिए जिसमें आपको मेंटल कंसेंट्रेशन की आवस्ता होती है आपको पहले इस चीज को भली माती समझ लेना चाहिए कि मेडिसिन का effect आपके body की उपर किस प्रकार है उसके पस्चात ही किसी भी प्रकार का mental concentration का work आपको करना चाहिए इस मेडिसिन के इस्तमाल के दोरान आपको सराब का सेवर नहीं करना चाहिए क्योंकि इस से चक्कर बढ़ सकता है बेहोसी बढ़ सकती है और आप अन्य किसी भी प्रकार की complications में पढ़ सकते हैं अगर आप pregnant है या conceive करने की planning कर रहे हैं या brace feeding करा रहे हैं तो या advisable है कि आप अपने डाक्टर को इस बारे में उच्चित परामर्स पहले से अवस्य कर लें इस medicine को लेने के दोरान एक बात खास दोर से याद रखें कि आपको अचानक से इस medicine को कभी भी बंद नहीं करना चाहिए अगर आप इस medicine को अचानक से बंद करते हैं तो आपको जी मिचलाने जैसी स्थिती का सामने करना पड़ सकता है anxiety बढ़ सकती है, agitation बढ़ सकते है, flu-like symptoms आ सकते है, sweating हो सकती है, tremors हो सकते है और confusion जैसी स्थिती का सामने आपको करना पड़ सकता है इसलिए sudden withdrawal medicine का ना करें अगर medicine के कोई खुराक आप भूल गया है तो जितना जल्दी हो सके आपको medicine की डोज ले लिनी चाहिए परन्तु अगर अगली डोज का समय हो गया हो, तो छूटी हुई जो खुराक है उसे छोड़ देना चाहिए और नीमिस समय की डोज को लेना चाहिए, आपको खुराक को डबल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए तो friends, ये था एक छोटा सा review medicine से सम्मंधित मैं उम्मीद करता हूँ, यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे चैनल पर medicine की review लगतार आते रहते हैं इस वीडियो बस इतना ही किसी अन्य अच्छे important topic के साथ आप से फिर मुलकात करता हूँ, तब तक क्लिए goodbye, आपका दिन सुबह, जय हिंद